वल्कम गयर्ट तो डियेस क्लाशिब। डियेस क्लासेज मैं आप सभी का सवागत है। ऐना थाजमी में लेकर आई हूँ कि डिये दोहेंश्य सेंटिंसिशू के रहे हम ऐसे चैर्ण कर रहे हां। ऐसे ही sentences नहीं हैं हमारे well icon को praise कीज़ेगा जैसे हमारी video आप सभी तक पहले पहुँच सके ठीक है and हाँ most important thing हमारी video को skip तो बिल्कुल मत कीज़ेगा क्योंकि आप अगर skip करेंगे तो इसमें आप काही loss है so skip करने का तो कोई chances है नहीं आप लोगों के पास क्योंकि इसमें बहुत सारे important चीज़ है ठीक है so video में मैं बढ़ती हूँ आंगे आप लोग देख लीजेगा जैसे कि first में आप लोग देख सकते हैं यह लेकर निकल गया mother is taking a bath मतलब mommy नहा रही है ठीक है यह हमारा कौन सा हुआ यह हमारा हुआ first वाला ठीक है आप लोग देख सकते हैं यह कौन सा है first है ठीक है mother is taking a bath आ गया समझ इतना आया समझ अभी हम देखेंगे कौन सा second वाला जिसमें लिखा हुआ है father is saving his weird ठीक है father is shaving his weird पापा डाड़ी बना रहे है पापा डाड़ी बना रहे है third देखेंगे जिसमें लिखा हुआ है grandfather is reading the newspaper grandfather is reading the newspaper dadadaji akwar पढ़ रहे है dadadaji akwar पढ़ रहे है fourth देखेंगे grandmother is praying to God grandmother is praying to God मतलब कि दादी जी भगवान जी की पूजा कर रही है दादी जी भगवान जी की पूजा कर रही है फिप्त देखेंगे Mother is giving a bath to my sister Mother is giving a bath to my sister Giving के बाद 2 तो आए गई नहीं क्योंकि हम ing form के बाद कभी भी 2 नहीं लगा सकते मैं वर्फ की first form के बाद 2 आता है लेकिन कभी भी जीरन form के बाद 2 नहीं आता है So Mother is giving a bath to my sister मम्मी मेरी बहन को नहला रही है अभी हम देखेंगे second page जैसे की लिखा हुआ है Grandmother is chopping lady finger for lunch Grandmother is chopping lady finger for lunch दादी जी दोफेर के खाने के लिए विंडी काट रही है दादी जी दोफेर के खाने के लिए बिंडी काट रही है अभी ये वाला देखेंगे The maid is sweeping the floor Swipping मतलब क्या होता है? जाडू लगाना So maid first पर जाडू लगा रही है 13 देखेंगे जैसे की लिखा हुआ है आप लोग ध्यान से देखेंगे 13 जो लिखा हुआ है The maid is mopping the floor The maid is mopping the floor Maid first पर पहुचा लगा रही है Maid first पर पहुचा लगा रही है 14 देखेंगे Grandmother is watching devotional song on the television Devotional song मतलब क्या होता है? भक्ती की Grandmother is watching devotional song on the television दादी जी टेली वीजन पर भक्ती के गाने देख रही है ठीक है? इतना समझ आया जो भी समझ नहीं आया कमेंट में बताएगा सारे sentences रहा रही वाले क्योंकि हम लोग daily uses में मैंने देखा है कि हम अगर present में हैं तो present में हम अधिकतर रहा रही वाले sentences ज़्यादा यूज करते हैं तो हम देखेंगे 16 Mother is washing cloth Mother is washing cloth मम्मी कपड़े दू रही है मम्मी कपड़े दू रही है अभी 17 देखेंगे Mother is laying the cloths sorry cloths in the sun to dry Mother is laying the cloths in the sun to dry मम्मी दूप में कपड़े शुखा रही है मम्मी दूप में कपड़े शुखा रही है इटीन देखेंगे Grandfather is watering the plant Grandfather is watering the plants दादा जी पौधों में पानी दे रही है दादा जी पौधों में पानी sorry दादा जी पौधों को पानी दे रही है 19 जैसे के लिका हुआ है दादी is bringing vegetables from the market दादी जी bringing vegetables from the market दादी जी बजार से सबजियां ला रही है ठीक है अभी हम next देखेंगे 20 जैसे के लिखा हुआ है 20 He is eating his breakfast He is eating his breakfast बे अपना नास्ता कर रहे है 21 देखेंगे Grandfather is sleeping Grandfather is sleeping दादा जी सो रहे है 22 देखेंगे Mother is reading a magazine Mother is reading a magazine मम्मी मेगजीन पढ़ रही है मम्मी मेगजीन पढ़ रही है 23 देखेंगे Ante is washing the utensils Ante is washing the utensils Ante is washing the utensils Ante जी बरतन दो रही है ठीक है Ante जी बरतन दो रही है So आप लोग यहां तक देख सकते है इसके बाद कोई पेज नहीं है इतने ही थे आप लोग screenshot लेना चाहिए आप लोग ले सकते है और ऐसे वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe ज़रूर कीजिए And एक मिनिट वीडियो बंद करने से पहले वीडियो को रोकने से पहले एक important बात सुनते जाईए आपके लिए एक बहुत ही अच्छा और बहुत ही interesting I mean grammar का एक topic आ रहा है So, आप लोग अगर इसका live समझना साथे है So, हम live चलाएंगे कल शाम को 6 p.m So, आप लोग बने रहिएगा अगर आपको live देखना है तो 6 p.m फ्री होकर live ज़रूर देखिएगा क्योंकि उसमें हम लोग बहुत ही अच्छी जीज़ सिखाने वाले है Thank you for watching us Thank you for supporting us Please हमारे चैनल को सस्क्राइब जरूर कीज़ेगा And like तो करीदीजेगा